तो ये जो क्वेश्चन नंबर थर्ड है ये कहता है एवेलुएट द फॉलोइंग प्रोडक्ट्स, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे सेम आइडेंटिटी यूज करेंगे जो हमने किया था पहले क्वेश्चन नंबर वन और टू में, ठीक है। तो यहाँ पे जो हमारा है वो क्या है आप देखिए, ये हमारा होता है x प्लस ए और इसका हम प्रोडक्ट करते हैं x प्लस बी से। तो हमारे यहाँ पर कीवर्ड क्या है ये देखिए, ये जो फर्स्ट टर्म है ना ये हमारा दोनों में ही सेम है, ठीक है। ये हमारा यहाँ पे x है, यहाँ पर भी x है, और जो सेकेंड टर्म है वो दोनों में हमारा डिफरेंट है। तब जाकर के हमारा जो होता है वो क्या हुआ करता है, हम लोग लिखते हैं एक्स स्क्वायर और प्लस लेते हैं ए प्लस बी करते हैं और यहाँ पे x से मल्टीप्लाई कर देते हैं, राइट। और लास्ट में हम लोग क्या करते हैं ना, ए मल्टीप्लाइड बी, ओके, ये हमारा हुआ करता है। तो सेम आइडेंटिटी हम यूज करेंगे यहाँ पर। देखिए हमारे पास क्या बन जाएगा ये, ये आप यहाँ पे ध्यान दीजिए, ये जो हमारा है पहला x, इसके पोजीशन पे आपको क्या दिख रहा है ना, इसके पोजीशन पे आपको यहाँ पे एक्स स्क्वायर दिख रहा है, राइट। तो कोई बात नहीं, आप यहाँ पे एक्स स्क्वायर लीजिए और इसका आप स्क्वायर कर दीजिए, ठीक है। फिर आप प्लस लेंगे, यहाँ पे ए और बी के पोजीशन पे क्या है, थ्री और फोर दिख रहा है, तो आप थ्री और फोर को आप प्लस कर लीजिए और इसको आप यहाँ पे जो पहला आपका टर्म है एक्स स्क्वायर से आप मल्टीप्लाई कर लीजिए। फिर आप प्लस लीजिए और थ्री और फोर को क्या कीजिए ना, मल्टीप्लाई कर दीजिए। अब आपका आंसर आएगा। ये जब भी आपका पावर रहता है तो आपको क्या होता है ना, मल्टीप्लाई हो जाता है। तो टू और टू यहाँ पे मल्टीप्लाई होकर फोर हो जाएगा, that is x to the power four हो जाएगा। यहाँ पे थ्री और फोर आपका ऐड होकर के सेवन आ जाएगा और एक्स स्क्वायर यहाँ पे इसके साथ मल्टीपल में रहेगा। और यहाँ पे थ्री और फोर हमारा क्या हो गया ना, ट्वेल्व। तो ये फाइनल आंसर हम लोगों का आ जाता है। फिर से देखिए हम सेम आइडेंटिटी यूज करने वाले हैं। यहाँ पे हमारा पहला जो x है उसका तो हम स्क्वायर करेंगे और प्लस करेंगे, ये हमारा है फोर अपॉन थ्री, इसके साथ ऐड करना है वन अपॉन थ्री को, ओके। और यहाँ पे मल्टीप्लाई होगा हमारा x से, राइट। और ये हमारे पास हो जाएगा फोर अपॉन थ्री और यहाँ पे मल्टीप्लाई करना है वन अपॉन थ्री से, ठीक है। अभी देखिए ये हमारा हो जाता है एक्स स्क्वायर और इसको हम ऐड कर लें तो यहाँ पे फ्रैक्शनल एडिशन बहुत ही सिंपल होता है, मैं आपको बता दूँ। ये फोर अपॉन थ्री और one upon three, denominator same है तो एलसीएम हमारा सेम आ जाएगा। तो जब एलसीएम सेम हो गया तो न्यूमरेटर में कुछ भी चेंज नहीं करना, आपको एज it is लिख देना है। प्लस है तो प्लस, अगर माइनस होता तो माइनस। तो four plus one that is five, five upon three आपका यहाँ पे आ जाएगा। तो आप यहाँ पे क्या नोट करेंगे, आप यहाँ पे नोट करेंगे फाइव अपॉन थ्री और यहाँ पे इसके साथ x रखना है मल्टीप्लाई करके, ओके। और ये देखिए आपका न्यूमरेटर से न्यूमरेटर मल्टीप्लाई होगा फोर, डेनोमीटर से डेनोमीटर मल्टीप्लाई होगा नाइन, हमारा फाइनल आंसर आ गया।
क्वेश्चन नंबर थर्ड को हम लोग सॉल्व करेंगे। यहाँ पर भी हम सेम आइडेंटिटी यूज करने वाले हैं। पहला जो टर्म है आप उसका स्क्वायर कीजिए, फिर आप प्लस लीजिए। यहाँ पे हमारे पास टू टर्म्स हैं, ये देखिए ये माइनस में हमारा, तो हम माइनस रखेंगे थ्री अपॉन फाइव और यहाँ पे हम प्लस लेंगे और ये हमारे पास है माइनस वन अपॉन टू, तो ये हम माइनस में रखेंगे, ब्रैकेट यहाँ पे क्लोज कर लेंगे और एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे और मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पे फिर से हमारे पास है माइनस थ्री अपॉन फाइव और इसको हम मल्टीप्लाई करने वाले हैं माइनस वन अपॉन टू से। ठीक है, देखिए हमारे पास अगला स्टेप क्या होता है। ये तो हमारा एक्स स्क्वायर रहेगा ही रहेगा। अब ये माइनस और प्लस हमारा मल्टीप्लाई होकर माइनस हो जाता है, तो यहाँ पे हम लोग को मिल जाता है माइनस थ्री अपॉन फाइव और ये हमारा हो जाता है माइनस वन अपॉन टू। आपको क्या करना पड़ेगा, एलसीएम लेना पड़ेगा अगले स्टेप में। ये माइनस और माइनस मल्टीप्लाई होकर प्लस और यहाँ प्लस है तो प्लस ही रह जाएगा। वन और थ्री को मल्टीप्लाई किए तो थ्री, फाइव और टू को मल्टीप्लाई किए टेन। अभी आप देखिए फाइव और टू का एलसीएम क्या होगा, यहाँ पे फाइव और टू का एलसीएम आपका टेन हो जाता है, क्योंकि दोनों डिफरेंट नंबर हैं जिसमें कोई कॉमन फैक्टर नहीं है, तो इस कंडीशन में हमारा मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा। तो फाइव से हम यहाँ पे हमारे पास जो है फाइव इससे हम टेन को डिवाइड करेंगे टू मिलेगा, टू से हम थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स, यहाँ पे माइनस में है यहाँ भी माइनस में, तो माइनस रहने दीजिए, माइनस रहने दीजिए, ओके। टू से आप टेन को डिवाइड कीजिए फाइव, फाइव से आप वन को मल्टीप्लाई कीजिए तो आपका यहाँ पे फाइव आएगा। अब ये माइनस फाइव और माइनस सिक्स आपका ऐड हो जाएगा, माइनस इलेवन देगा, तो माइनस इलेवन अपॉन टेन आपका यहाँ पे आंसर आएगा। तो अगले स्टेप में आप क्या लिखेंगे, यहाँ लिखेंगे एक्स स्क्वायर, ये माइनस इलेवन अपॉन टेन है और यहाँ पे प्लस है तो माइनस प्लस मल्टीप्लाई के माइनस आएगा, माइनस इलेवन अपॉन टेन और ये एक्स यहाँ पे मल्टीप्लाई में रहेगा और ये हमारा होगा थ्री अपॉन टेन। ये बन गया क्या, फाइनल आंसर, राइट। यहाँ पे देखिए हम दो तरह के आइडेंटिटी को यूज कर सकते हैं, क्या नहीं कर सकते हैं, क्यों, क्योंकि यहाँ पे सिक्स है और यहाँ सेवन है, इसलिए सेम आइडेंटिटी यूज करना पड़ेगा। तो आइए हम यहाँ पे यूज़ करते हैं, ये हमारा हो जाएगा वाई स्क्वायर, इसका हम कर लेते हैं होल स्क्वायर और ये प्लस लेंगे और यहाँ पे हमारे पास माइनस सिक्स और ये प्लस में हमारा प्लस सेवन रहेगा, ओके। ये ब्रैकेट हम बेकार कर दे दिए, कोई बात नहीं, रहने दीजिए, दे दिए तो। आगे देखिए हमारे पास प्लस में आ जाएगा यहाँ पे माइनस सिक्स और मल्टीप्लाई करेंगे सेवन का, तो ये तो हमारा y to the power four हो गया, प्लस सेवन और माइनस सिक्स हमारा क्या हो गया ना, हमारा हो गया प्लस वन, ठीक है। तो प्लस वन का y से मल्टीप्लाई करेंगे वाई स्क्वायर से तो वाई स्क्वायर ही रहेगा, तो यहाँ पे प्लस में वाई स्क्वायर ही आएगा आपका, और ये माइनस प्लस आपका माइनस हो जाएगा, सेवन सेवन सिक्स क्या होता है ना फोर्टी टू, तो आप फोर्टी टू यहाँ पे नोट कर दीजिए, आंसर आपका बन गया।
ये भी क्वेश्चन हमारा आसान है, बहुत ही ईजिली हम सॉल्व कर सकते हैं। वो कैसे, देखिएगा यहाँ पे हमारे पास ये क्या हो जाएगा, ये तो हमारा पहले जेड स्क्वायर का होल स्क्वायर करना पड़ेगा और यहाँ पे प्लस लेंगे। ए के पोजीशन पे क्या है हमारा, ए के पोजीशन पे फोर है तो हम यहाँ पे फोर नोट कर लेते हैं। बी के पोजीशन पे क्या है, माइनस वन अपॉन फोर है तो minus one upon four note कर लेते हैं, ब्रैकेट यहाँ लगा देते हैं, ठीक है। और ये हमारा जेड स्क्वायर यहाँ पे रह जाएगा। फिर हम प्लस में लेंगे फोर और इसको मल्टीप्लाई करेंगे माइनस वन अपॉन फोर से। आइए देखते हैं क्या होता है। तो ये तो z to the power four होने वाला, चूँकि पावर मल्टीप्लाई हो जाएगा। यहाँ से हमारा क्या होगा ये हम चेक कर लेते हैं। आइए, तो ये हमारा क्या है फोर, तो हम इसको लिख सकते हैं फोर अपॉन वन लिख सकते हैं। ये माइनस और ये प्लस हमारा माइनस हो जाएगा और यहाँ पे वन अपॉन फोर रहने वाला है। एलसीएम लेंगे फोर और वन का तो फोर ही आएगा। वन से फोर को डिवाइड करेंगे फोर, फोर से फोर को मल्टीप्लाई करेंगे सिक्सटीन, माइनस बीच में रहेगा, फोर से फोर को डिवाइड करेंगे वन, वन से वन को मल्टीप्लाई करेंगे वन, दैट इज सिक्सटीन में अगर वो फाइव वन माइनस कर दिए तो फिफ्टीन अपॉन फोर हमारा आंसर आ रहा है। ये हमारा प्लस में आ रहा है, ठीक है। और यहाँ पे हमारा क्या है प्लस, तो प्लस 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 से होगा तो हमारा हो गया फिफ्टीन अपॉन फोर और यहाँ पे क्या रहेगा ना जेड स्क्वायर मल्टीप्लाई में। ये देखिए मल्टीप्लाई में है तो ये फोर से फोर कैंसिल आउट हो जाएगा। यहाँ पे बच जाता है one, one minus one into one one आएगा और ये माइनस में प्लस में तो हमारा माइनस आएगा, तो माइनस में हमारा वन आ जाता है फाइनल आंसर, राइट। चलिए सेम हम यहाँ पे करने वाले हैं। ये हमारा हो जाएगा वाई स्क्वायर और इसका होल स्क्वायर प्लस में हम लेंगे, हमारे पास क्या है ना ये है माइनस थ्री, ओके, और यहाँ पे प्लस में हम लेंगे माइनस वन और ब्रैकेट का बंद कर दिए और ये हमारा वाई स्क्वायर से मल्टीप्लाई, फिर हम प्लस लेंगे यहाँ पे माइनस थ्री और इसको मल्टीप्लाई करेंगे माइनस वन से, तो वाई स्क्वायर का फिर से स्क्वायर है तो y to the power four हो गया और ये माइनस प्लस माइनस हो जाएगा तो हमारे पास यहाँ पे हो जाता है माइनस थ्री और ये हमारा माइनस वन यहाँ पे वाई स्क्वायर और ये माइनस वन और माइनस थ्री मल्टीप्लाई होकर प्लस थ्री हमको दे देगा। यहाँ पे एक स्टेप हम बिना वजह का बढ़ा दिए, हम डायरेक्ट कर देते, कोई बात नहीं, चलिए अगर कर दिए हैं तो ये माइनस थ्री और माइनस वन हमारा माइनस फोर हो जाएगा, ऐड हो जाएगा, सेम साइन है इसलिए ऐड कर देंगे। ऐड करके साइन हमारा सेम रहेगा तो माइनस फोर का प्लस फोर से मल्टीप्लाई होगा तो फिर से माइनस आएगा फोर में यहाँ और वाई स्क्वायर यहाँ पे मल्टीप्लाई में रहेगा और ये हमारा क्या हो गया ना प्लस थ्री, तो ये बन गया क्या फाइनल आंसर। यहाँ पर कोई बात नहीं, यहाँ देखिए हमारा x, एक्स के पोजीशन पे एक्स क्यूब है तो कोई बात नहीं, हम एक्स क्यूब का यहाँ क्या कर लेते हैं ना स्क्वायर कर लेते हैं। प्लस में ए और बी के पोजीशन पे क्या है, एक जगह फाइव है एक जगह टू है, दोनों को ऐड कर लिए और एक्स क्यूब से क्या किए मल्टीप्लाई कर दिए और यहाँ पे फाइव और टू को हम क्या करेंगे ना मल्टीप्लाई करेंगे, तो यहाँ पे पावर मल्टीप्लाई हो जाएगा तो x to the power six हो जाएगा, फाइव और टू ऐड होकर के सेवन और ये हमारा एक्स क्यूब रहेगा और ये फाइव टू जा टेन हमारा क्या हो गया फाइनल में आंसर, राइट।
ठीक है, नेक्स्ट हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिखने वाले पी स्क्वायर और फिर इसका होल स्क्वायर प्लस लेंगे। यहाँ पे हमारे पास होगा वन अपॉन फोर, ये हमारा माइनस में है तो आप माइनस में रख लीजिए, और ये हमारा प्लस में है वन अपॉन एट। अभी आप बड़ा ब्रैकेट ले लीजिए, ओके, और यहाँ पे क्या रखिएगा पी स्क्वायर, फिर प्लस यहाँ पे आपका होगा माइनस में वन अपॉन फोर, इसको ब्रैकेट ले लीजिए चूँकि माइनस में है, और ये वन अपॉन एट। आपको अगला स्टेप क्या मिलता है, यहाँ पे मिलता है p to the power four, और ये आपका क्या होगा, इसको मैं यहाँ पे आपको रफ में करके दिखा देता हूँ। ये हमारे पास है माइनस में वन अपॉन फोर और प्लस में one upon eight, right. LCM लेंगे तो ये हमारा एलसीएम एट आएगा। फोर से एट को डिवाइड करेंगे टू, टू से वन को मल्टीप्लाई करेंगे टू, ये माइनस में है तो माइनस टू, प्लस एट से एट को डिवाइड किए वन, वन से वन को मल्टीप्लाई किए वन, माइनस टू और प्लस वन हमारा क्या होगा ना, माइनस वन होगा, और यहाँ पे हमारा डिवाइड में एट रहेगा। डिफरेंट साइन रहने पर हम लोग सब्ट्रैक्ट करते हैं और बड़ा नंबर का साइन देते हैं, ठीक है, ये आप ध्यान रखिए। तो माइनस वन अपॉन एट आ रहा है आपका, तो आप यहाँ पे क्या लिखिएगा, माइनस वन अपॉन एट लिखिएगा। तो आप लिखिए माइनस वन अपॉन एट और इसको आप ब्रैकेट ले लीजिए चूँकि यहाँ प्लस है, अगले स्टेप में उसको हम आ, चेंज कर देंगे। तो ये देखिए हमारा यहाँ पे माइनस प्लस मल्टीप्लाई होकर माइनस, न्यूमरेटर को मल्टीप्लाई करेंगे तो वन और डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये थर्टी टू। एक स्टेप और लीजिए, इस माइनस साइन को आप यहाँ पे हटा लीजिए, तो p to the power four, ये minus plus minus one upon eight p square और ये हमारा वन अपॉन थर्टी टू। आप ये ध्यान रखिए, ये जो हमारा वन अपॉन एट है ना, आप इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं। ये देखिए p to the power four minus p square upon eight लिख सकते हैं, चूँकि p आपका न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई होगा, ठीक है, तो न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई करने पर पी स्क्वायर ही आने वाला है और ये आपका वन अपॉन थर्टी टू रहने वाला है, ठीक है। तो ये हम लोगों का क्या हो गया ना, फाइनल आंसर। लास्ट क्वेश्चन हमारे पास, इसको सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे हम नोट करेंगे जेड स्क्वायर और ये प्लस में हमारा होगा one upon six plus six, okay, और इसके नीचे वन तो रख ही सकते हैं और यहाँ पे जेड से मल्टीप्लाई कर देंगे और फिर मल्ट यहाँ पे वन अपॉन सिक्स मल्टीप्लाई में सिक्स रखेंगे, ठीक है। अगला स्टेप में हमारे पास क्या होगा, यहाँ पे जेड स्क्वायर, ये देखिए हमारे पास है वन अपॉन सिक्स और प्लस में है सिक्स। आपको एक ट्रिक बताता हूँ, यहाँ से आप इसको मल्टीप्लाई कीजिएगा सिक्स का सिक्स से, तो सिक्स सिक्स जा क्या हो गया थर्टी सिक्स, वन को ऐड कर दीजिएगा तो क्या होगा थर्टी सिक्स और वन अपना हो गया थर्टी सेवन और डिवाइड में आपका क्या रहेगा सिक्स, ओके। ये शॉर्ट ट्रिक है, आप एलसीएम लेकर के भी बना सकते हैं इस तरह से जैसे हमने यहाँ पे किया है, ओके, आप इस तरह से भी कर सकते हैं। चलिए ये हमने कर लिया, तो क्या आ गया थर्टी सेवन अपॉन सिक्स, तो हम यहाँ पे प्लस में क्या लिखेंगे थर्टी सेवन अपॉन सिक्स और यहाँ पे जेड रहेगा और ये सिक्स से सिक्स हमारा कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ पे नोमिनेटर और डेनोमिनेटर में है, तो ये हमारा क्या आएगा वन यहाँ पे हमको मिलेगा, तो प्लस में वन लिखेंगे, ये क्या आ गया ना final answer, okay. So thanks for watching, have a glorious day ahead.